अभी असल में क्या है मैं बता रहा हूँ उस चीज़ को बस उसमें कुछ थोड़ी बहुत मिस्टेक हो गई है वरना पैसे रसीद वगैरह सब पहुँच गई थी और परमिशन मिल भी चुकी थी।
किसको पता है? आपको पता है कुछ? हाँ। हम्म हम्म हम्म। तो फाइनली अब यहाँ रैली नहीं हो रही है।
यहाँ अब तो फ़िलहाल नहीं हो रही इंशाल्लाह आगे को हमारे बड़े जो जिम्मेदार हैं वो कोशिश कर रहे हैं कि
तो Owaisi के लिए Owaisi के लिए तो ये
देखिए
रुकावट
कहेंगे, Owaisi के लिए तो काफी यहां मुश्किलें नजर आ रही हैं क्योंकि रैली की इजाजत Owaisi को नहीं मिली है।
ये आपको मैं
सीधा रुख करता हूं मेरे सहयोगी अमित सिंह Gorakhpur से हमारे साथ बने हुए हैं। अमित, आज योगी के गढ़ में Akhilesh yadav हुंकार भरने वाले हैं, क्या उनको भी अनुमति मिली है या नहीं मिली है? चलिए अमित हमारे साथ बने हुए हैं। एक बार फिर मैं रुख करता हूं, अरुण हमारे साथ बने हुए हैं। अरुण, क्योंकि ये हमेशा देखा गया है जब भी विपक्षी दल के नेता कहीं रैली करते हैं तो उनको अनुमति नहीं दी जाती है, वजह क्या बताई गई है कि यहां पे Owaisi रैली नहीं कर सकते हैं?
देखिए, प्रशासन के लोग जो यहाँ पर मौजूद हैं उनसे मैंने बात की थी। उनका ये कहना था कि प्रशासन ने आ, सारी बातों को ध्यान में रखते हुए इस ग्राउंड में उनको इजाज़त नहीं दी है क्योंकि कागजी कार्रवाई पूरी नहीं थी। अब उनके एक समर्थक कह रहे हैं कि ये जो नौचंदी ग्राउंड है इसमें आधा हिस्सा किसी एक अथॉरिटी के पास है, आधा हिस्सा दूसरी अथॉरिटी के पास है। वो कह रहे हैं कि हमने इस ग्राउंड को बुक किया था, पैसे भी जमा किए, रसीद भी मिली थी, लेकिन थोड़ी देरी हो गई कार्रवाई में और इसलिए चूंकि इस पूरे मैदान में रैली करने की इजाज़त जो अथॉरिटी जिसके पास मालिकाना हक है इस मैदान का उस तक नहीं पहुंची, इसलिए प्रशासन ने उनकी अनुमति नहीं दी है। लेकिन Asaduddin Owaisi की रैलियां पहले भी Uttar Pradesh में होने के कगार पर रहते हुए कई बार कैंसिल हुई हैं। उसकी वजह यह है कई बार प्रशासन शांति भंग की आशंका जताता है, कई बार प्रशासन उचित अनुमति अथॉरिटीज से नहीं लेने की बात कहता है। लेकिन जो नौचंदी ग्राउंड में रैली होने वाली थी वो अब कैंसिल कर दी गई। इस बात की ताकीद, इस बात की गवाही ये जो मंच बना है वो दे रहा है, जिसको अब यहाँ से हटाया जा रहा है। कल रात तक यहाँ तैयारी थी, आप देखिए पोस्टर बैनर भी यहाँ पर ला करके रखे गए थे, थोड़ी संख्या में है, लेकिन आप देख सकते हैं उसमें अतीक अहमद और Asaduddin Owaisi दोनों की तस्वीर है, लेकिन वो अब नीचे रख दिया गया है, यानी अब यहाँ पर रैली नहीं होने वाली है। दूसरी तरफ अगर मैं आपको तस्वीर दिखाऊं तो प्रशासन जो Meerut पुलिस के लोग हैं वो यहाँ पर काफ़ी संख्या में मौजूद हैं और यहाँ से लोगों को जाने के लिए कह रहे हैं क्योंकि यहाँ पर भीड़ नहीं लगाना है, ऐसा उनका कहना है।
हम्म
इस पूरे इलाके में लोगों को अब इकट्ठा होने की अनुमति नहीं है।
जी
दूसरी तरफ देखिए प्रशासन यहाँ भी है और ये जो मजदूर हैं उनसे जल्दी से जल्दी इस मंच को, इस, इस स्टेज को यहाँ से हटा कर ले जाने के लिए कहा जा रहा है।
साफ तौर से साफ तौर से हम देख रहे हैं फिलहाल रैली की अनुमति तो नहीं मिली है, लेकिन Owaisi का टारगेट यही है पश्चिमी।